Hello and welcome back to Cricplex match का पोस्टमार्टम। यहाँ पे हम लोग हैदराबाद वर्सेस आरसीबी की बात करेंगे। कहाँ हैदराबाद से गलती हुई, आरसीबी ने कितने अच्छे स्टेप्स उठाए जो कि उनको एक अभी उनका एक कमबैक हुआ, एक छोटा सा हम कमबैक कह सकते हैं। तो ये सारी चीज़ जानने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में है मिस्टर सनी ढिलोन, जो कि हमें बताएंगे कि मैच में कहाँ पे हैदराबाद से चूक हुई है कि उन्हों उन, उन, वो ये मैच हार गए हैं।
जी।
हालांकि Sunny, first of all very very welcome in our studio.
Thank you.
And second thing, आप ये बताएं कि जैसे कि हम देख रहे हैं कि वो 250 प्लस हमेशा बना रहे हैं, तो 206 is was not a big like target for them. तो एग्जैक्ट कहाँ पे वो लैक हुए, कहाँ पे उनकी कमजोरियां रही, क्या रही, ये मैच वो क्यों नहीं जीत पाए?
देखिए, मैं कहूँगा आरसीबी की बहुत अच्छी बैटिंग और बॉलिंग प्लस हैदराबाद का जो ओवर कॉन्फिडेंस था, कहीं ना कहीं वो टेम्पो मिस कर गए। उनको लगा कि जिस तरीके से एक ही फ्लो में उन्होंने पूरे टूर्नामेंट में बैटिंग करी है वही तरीके से वो करेंगे। नो डाउट है, मतलब उसमें ऐसा नहीं है कि उन्होंने कोई गलत किया है, ये क्लियर माइंड से खेलना चाहिए क्रिकेट। लेकिन मेरे हिसाब से आज उनका एक ऑफ डे था कहीं ना कहीं, क्योंकि बॉलिंग में भी उन्होंने इतनी ख़राब बॉलिंग नहीं करी, क्योंकि जहाँ कभी एक टाइम पे ऐसा लग रहा था कि सवा दो हाँ सवा दो सौ के करीब पहुंच जाएगा स्कोर, वो दो सौ के आसपास रोकना वो अच्छी बॉलिंग थी।
It's it's a par score छः पे।
लेकिन जैसा मैं कह रहा था कि ये ये ड्यू था, ये कहीं ना कहीं एक आई ओपनर का काम करेगा हैदराबाद के लिए और बाकी टीमों के लिए भी हैदराबाद के अगेंस्ट स्ट्रेटजी बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मददगार होगी ये जो आज इन्होंने पहले बैटिंग करके इनको।
हम्म हम्म बट आरसीबी के लिए एक बहुत ही अच्छी बात है कि उनकी कहीं ना कहीं उनकी बॉलिंग का कमबैक हुआ है।
बिल्कुल बॉलिंग का भी एज अ टीम भी, क्योंकि आज आप देखिए क्रिस ग्रीन ने भी नीचे बैटिंग करी है और उन्होंने बॉलिंग भी करी है और सब लोगों ने परफॉर्म करने की कोशिश करी है। और जितने भी एरियाज से आज फील्डिंग भी, आप बैटिंग भी, बॉलिंग भी, सब जगह सारे आ, सारे के सारे क्षेत्रों में उन्होंने बहुत अच्छी
और आपको कहीं ना कहीं लगता है कि आज टेबल खुल गई है थोड़ी सी, ये इस इन, इन्होंने अपने चांस थोड़े से बरकरार रखे हैं, क्योंकि टेक्निकली तो दे आर आउट, और अगर कोई इस टेबल में कोई और ऊपर नीचे हो, कोई अच्छी टीमें हार जाएं और उसके बाद फिर कोई फोर्टीन रन अंकों से भी क्वालिफाई करे, ऐसा हो सकता है?
देखिए बिल्कुल इस टूर्नामेंट में किसी भी टीम को अपने आप को बाहर नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि ये टूर्नामेंट अभी कोई क्वालिफायर मतलब क्वालिफाई नहीं करी है, कोई टीमें ऐसी नहीं है जो क्वालिफाई कर गई हैं।
हाँ जी।
मेरे हिसाब से सोलह सोलह पॉइंट्स के बाद ही कोई क्वालिफाई समझ सकता है अपने आप को, क्योंकि सोलह पॉइंट मिनिमम होने चाहिए। और जिस हिसाब से ये टूर्नामेंट के हिसाब से आज जो मैच हुआ है, ये आरसीबी जीत गई है, इससे कहीं ना कहीं फोर्थ और फिफ्थ पोजीशन के लिए ना टीमें अब संघर्ष करेंगी और सबके लिए पूल खुल गया है बेसिकली। तो ये टूर्नामेंट के लिहाज से बहुत अच्छी चीज़ है।
तो गाइज ये थे सनी ढिलोन के विचार और ये था सनी ढिलोन के मुताबिक मैच में क्या गलतियां रही है या मैच में हैदराबाद क्यों नहीं जीत पाई है। तो ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए CricPlex यूट्यूब चैनल पे। यहाँ पे हम आपको मैच में क्या गलतियां होती है क्या नहीं सब बताएंगे मैच के पोस्टमार्टम में। तो guys thank you for today and see you soon, thanks.